अब देखिए दोस्तों, इस पार्ट में हम सीखेंगे कि जो हमने invoice बनाया था ये वाला पूरा MS WORD में, इसमें हम formula का कैसे यूज़ करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने invoice में यहाँ पे डिटेल्स डाली थी और यहाँ पे लिखा था हमने क्वांटिटी और यहाँ पे लिखा था हमने प्राइस, और इन सबको हम करेंगे अपना कैलकुलेट formula से, ताकि ये पूरा हो जाए ऑटोमेटिक, मतलब पूरा invoice आपका हो जाए ऑटोमेटिक और कहीं पे भी आपको मैनुअली टाइप करने की ज़रूरत ना पड़े। तो सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे टोटल, जो कि ये वाला कॉलम है, ठीक है। इस सेल के अंदर हम कैलकुलेट करेंगे टोटल, और टोटल कैसे कैलकुलेट होगा, जब आप क्वांटिटी को और प्राइस को दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे। तो आइए देखते हैं टोटल हम कैलकुलेट कैसे करेंगे आपका फॉर्मूले की मदद से। तो सबसे पहले आपने यहाँ पे टोटल वाला जो सेल है यहाँ पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे जाना है लेआउट के टैब में। लेआउट के टैब में जाने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे formula का। तो जैसे आप इस formula के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये वाली विंडो ओपन हो जाएगी, जहाँ पे बाय डिफॉल्ट यहाँ पे एक formula लिखा आ जाएगा जो कि है इक्वल टू सम, उसके बाद ब्रैकेट में लिखा है लेफ्ट। अब इसका मतलब क्या होता है कि जो सम करेगा आपके लेफ्ट हैंड साइड की वैल्यूज का, मतलब क्वांटिटी का और प्राइस का, दोनों का सम कर देगा यहाँ पे टोटल के सेल में। और अगर हम इसको यहाँ पे देखिए ओके प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे 275 यहाँ पे कैलकुलेट हो गया है। लेकिन हम नहीं चाहते थे कि इसका सम कैलकुलेट हो, हम चाहते थे ये दोनों सेल्स या जो दोनों जो वैल्यूज है ये दोनों मल्टीप्लाई हो। तो इसके लिए अगेन हम यहाँ पे टोटल पे जाके लेआउट के टैब में जाके formula पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद जो ये वाला जो आपका formula है, ठीक है, हम इसको यहाँ पे डिलीट कर देते हैं और इस बार हमने यहाँ पे मल्टीप्लाई का formula लगाना है। तो उसके लिए देखिए यहाँ पे पेस्ट फंक्शन है, जहाँ पे आपको बहुत सारे फंक्शंस मिल जाएंगे अलग अलग। इनमें से एक फंक्शन है जो कि होता है आपके प्रोडक्ट का, और ये काम करेगा आपको दोनों सेल्स को या दोनों वैल्यूज को मल्टीप्लाई करने के लिए। तो सिंपली आपने क्या करना है, जो आपका प्रोडक्ट का फंक्शन है यहाँ पे ब्रैकेट में आपने लिखना है लेफ्ट, ठीक है, क्योंकि आपने लेफ्ट हैंड साइड की वैल्यू को मल्टीप्लाई करना है। उसके बाद आपने प्रेस कर लेना ओके, तो आप देखेंगे आपकी दोनों वैल्यूज यहाँ पे मल्टीप्लाई होकर आपके सामने रिजल्ट यहाँ पे आ गया है। अब आपने सेम यहाँ पे formula बाकी के सेल्स में भी अप्लाई करना है, लेकिन वर्ड में excel की तरह आप ये वाली वैल्यू ड्रैग एंड ड्रॉप करके सारी सेल्स में कॉपी पेस्ट नहीं कर सकते। तो इसके लिए मैं आपको बताता हूँ एक सिंपल सी ट्रिक जिससे कि आपका काम आसान हो जाएगा MS WORD में जब आप कोई भी यहाँ पे formula लगाएंगे। अब जैसे कि हमने यहाँ पे देखिए एक formula लगा दिया है प्रोडक्ट का, अब आप सेम formula यहाँ पे लगाना चाहते हैं इन वैल्यूज में, तो सिंपली आपने अपने कीबोर्ड से एक की प्रेस करनी है जो कि होता है F4 की। तो जैसे आप F4 की प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे ये दोनों वैल्यूज का प्रोडक्ट यहाँ पे आ गया है। वैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे F4 और नीचे भी जाएंगे और F4 की प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे सारी वैल्यूज यहाँ पे कैलकुलेट हो गई है। अब हमने यहाँ पे कैलकुलेट करना है सब टोटल। अब सब टोटल देखिए बहुत ही आसान है क्योंकि हमने सारी वैल्यूज का टोटल यहाँ पे कैलकुलेट करना है। तो देखिए बहुत ही आसान होता है, सिंपली आपने इसके सेल के ऊपर यहाँ पे क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे जाना है formula में, तो आप देखेंगे यहाँ पे ऑटोमेटिकली formula लिखा आ जाएगा इक्वल टू सम अबव। इससे क्या होगा कि जितनी भी वैल्यूज ऊपर की है वो सारी आपकी ऑटोमेटिकली यहाँ पे सम हो जाएगी। तो सिंपली हम यहाँ पे ओके प्रेस कर लेते हैं, तो देखिए यहाँ पे सम आ गया है। अब हमने यहाँ पे सेल टैक्स कैलकुलेट करना है एट परसेंट। तो आइए देखते हैं अब कैसे करेंगे। अब जैसे कि आपको पता है अगर आपने सेल टैक्स कैलकुलेट करना है एट परसेंट तो आप किस पे कैलकुलेट करेंगे, वो कैलकुलेट करेंगे आप टोटल पे। तो इसके लिए अगर आपने कैलकुलेशन करनी है तो सबसे पहले आपको सेल का नाम पता होना चाहिए। अब जैसे कि excel में हर सेल का नाम होता है कि सेल का नाम ए वन होता है, बी वन होता है, सी वन होता है, वैसे वर्ड में भी अगर आप टेबल्स का यूज़ करें तो सेल का नाम होता है। तो सेल देखिए कैसे कैलकुलेट होता है। जैसे कि देखिए फर्स्ट सेल हमारे यहाँ पे जो फर्स्ट कॉलम है ये होता है ए, उसके बाद बी, फिर सी, फिर डी, फिर ई, ठीक है। लेकिन इस केस में क्या है कि हमने यहाँ से लेकर यहाँ तक ये वाला जो पूरा सेल था ये मर्ज किया था, जैसे कि मैंने आपको फर्स्ट पार्ट में बताया था। तो ये पूरा यहाँ पे जो हमारा मर्ज सेल है, ठीक है, ये ए कॉलम में ही यहाँ पे गिने जाएगा। तो ये वाला जो कॉलम है ये ए हो गया और जो नेक्स्ट वाला कॉलम है ये हो गया बी। अब बी के बाद अब ये कौन से पोजीशन पे ये भी देखना है, तो कौन सी पोजीशन में, तो आपने ऊपर से यहाँ पे काउंट कर लेना है। तो काउंट करने के लिए यहाँ पे करेंगे one two three four five six seven eight. तो इस सेल का नाम क्या हुआ, बी एट, ठीक है। तो आइए देखते हैं कि हम इसको एट परसेंट यहाँ पे इसकी वैल्यू कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो सबसे पहले हमने देखिए सेल टैक्स के यहाँ पे जो सेल है यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद हम जाते हैं यहाँ पे लेआउट के टाइम में formula में, और जो ये वाली सम ऑलरेडी लिखा हुआ है इसको हम यहाँ पे डिलीट कर देते हैं। तो हमने इक्वल टू यहाँ पे रहने दिया है, और जो हमारा सेल का नाम क्या था वो था हमारा बी एट, ठीक है। तो हमने यहाँ पे लिख लिया बी एट। उसके बाद हम यहाँ पे कर देते हैं मल्टीप्लाई। मल्टीप्लाई करने के बाद हम यहाँ पे लिखते हैं ब्रैकेट। ब्रैकेट करने के बाद अब हमने एट परसेंट निकालना है तो एट लिखते हैं डिवाइडेड बाय हंड्रेड, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज कर लेते हैं। उसके बाद ओके प्रेस करते हैं तो आप देखेंगे इसका एट परसेंट यहाँ पे कैलकुलेट हो गया है। सिमिलरली जो शिपिंग एंड हैंडलिंग चार्जेस है वो यहाँ पे है, तो वो तो हमें देखिए मैनुअली ही टाइप करना होगा, तो हम लेट से यहाँ पे 500 टाइप कर लेते हैं। तो अब हमने क्या करना है, जो हमारा सब टोटल है, सेल टैक्स है और सब हैंडलिंग चार्जेस है, इन तीनों को प्लस करके हमने यहाँ पे टोटल में वैल्यू अपनी डिस्प्ले करनी है। तो आइए देखते हैं कैसे करेंगे। तो जैसे कि आपको पता है सब टोटल का यहाँ पे जो वैल्यू, जो सेल का नाम था वो था हमारा बी एट, और उसी रंग से दोस्तों जो नीचे वाला सेल का नाम होगा वो क्या होगा, बी नाइन, और नीचे वाला बी टेन। तो आइए अब इन तीनों वैल्यूज को या तीनों सेल्स को प्लस कर लेते हैं। तो इसके लिए हम देखिए टोटल पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जाते हैं formula में। formula में जाने के बाद अब आपने यहाँ पे सम अबव नहीं करना, क्योंकि सिर्फ सिंपली आपने यहाँ पे टोटल, सेल टैक्स और शिपिंग और हैंडलिंग चार्जेस ही निकालना है। तो उसके लिए आपने क्या करना है, इक्वल टू लिख के सबसे पहले आपने लिखना है बी एट, ठीक है। उसके बाद आपने प्लस लिखना है, then B nine, then again plus लिखना है और बी टेन। तो हमने यहाँ पे तीनों सेल्स के यहाँ पे नाम लिख लिए। उसके बाद मौके प्रेस करते हैं तो देखेंगे यहाँ पे टोटल आपका कैलकुलेट हो गया है बहुत ही ईजिली।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए आईडी नंबर्स हैं, तो ये भी हम देखिए मैनुअली नहीं डालेंगे, इसको भी हम ऑटोमेटिक ही रखेंगे ताकि अगर हम कोई और वैल्यू यहाँ पे ऐड करें तो ऑटोमेटिकली हमारा आईडी नंबर भी अपडेट होते रहे। तो आइए देखते हैं हम कैसे करेंगे। तो इसके लिए हम सिंपली हम क्या करते हैं, जहाँ तक हमें आईडी नंबर्स चाहिए वो पूरे हम यहाँ पे अपने कॉलम्स या सेल्स सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद जाते हैं होम टैब में और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको नंबरिंग का, तो जस्ट आप इस पे यहाँ पे क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद जो वन टू थ्री का जो नंबर है यहाँ पे क्लिक कर लीजिए, तो आप देखेंगे यहाँ पे ऑटोमेटिकली आपके सीरियल नंबर आ भी गए हैं। आइए दोस्तों अब मैं आपको लास्ट में बताता हूँ कि अगर आपने इस टोटल को वर्ड्स में लिखना है तो आप कैसे लिखेंगे FORMULA की मदद से। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे देखिए एक रो और बना लेते हैं। तो जस्ट हम यहाँ पे टोटल पे जाते हैं, यहाँ पे क्लिक करते हैं और टैब बटन प्रेस करते हैं, तो देखिए आपके सामने ये वाली रो बन गई है टेबल में। और इस रो को भी सिलेक्ट करके हम यहाँ पे राइट क्लिक करके इसको कर लेते हैं मर्ज। तो ये वाली रो यहाँ पे मर्ज हो गई है। अब हमने यहाँ पे देखिए अमाउंट लिखना है वर्ड्स में, तो यहाँ पे लेट से हम लिख लेते हैं अमाउंट। अभी देखिए व्हाइट कलर में आ रहा है तो हम इसको सिलेक्ट करके इसको ब्लैक कर लेते हैं। तो होम टैब में जाते हैं और यहाँ से इसका फॉन्ट कलर हम यहाँ पे ब्लैक रख लेते हैं। तो यहाँ पे लिख लिया अमाउंट इन वर्ड्स, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखा। उसके बाद अब आपने यहाँ पे FORMULA लिखने के सबसे पहले आपने प्रेस करना है कंट्रोल प्लस एफ नाइन। तो जैसे ही प्रेस करेंगे आपके सामने कर्ली ब्रैकेट्स आ जाएंगे। अब आपने इसमें लिखना है FORMULA। तो FORMULA लिखने के लिए सबसे पहले हम लिखेंगे इक्वल टू। इक्वल टू लिखने के बाद सबसे पहले आपने सेल का नाम लिखना है। तो जो टोटल का सेल का नाम है वो क्या होगा हमारा, क्योंकि जो ऊपर वाला टोटल था इसका था बी एट, उसके नीचे बी नाइन था, बी टेन, तो इसका नाम था बी इलेवन। तो हमने यहाँ पे लिखा बी इलेवन। उसके बाद आपने यहाँ पे लिखना है बैक स्लैश और यहाँ पे लिखना है स्टार, और स्टार के बाद लिखना है आपने कार्ड टेक्स्ट, क्योंकि आपने टेक्स्ट में कन्वर्ट करना है ये वाला नंबर। और उसके बाद आपने राइट क्लिक करना है और यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा अपडेट फील्ड का। तो आप देखेंगे जो ये वाला नंबर था वो आपका वर्ड्स में आ गया है ऑटोमेटिकली। तो अगर आप यहाँ पे देखिए कोई भी वैल्यू यहाँ पे चेंज करते हैं, लेट्स से हमने 500 की जगह 1000 कर दिया, तो आप देखेंगे अभी यहाँ पे वैल्यू यहाँ पे चेंज नहीं हो रही। तो वर्ड में देखिए वैल्यू खुद नहीं चेंज होती, आपको उसको अपडेट करना पड़ेगा। तो अपडेट करने के लिए सिंपली आपने जो भी वैल्यू अपडेट करनी है उस पर राइट क्लिक करना है और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा अपडेट फील्ड का। तो जैसे ही अपडेट करेंगे तो आपके सामने वैल्यू अपडेट हो जाएगी। सिमिलरली अगर आपने इसको भी अपडेट करना है, इस पर राइट क्लिक करिए, अपडेट फील्ड, तो ये वाली वैल्यू ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाएगी आपके टोटल के अकॉर्डिंगली। तो इस ढंग से दोस्तों आप अपने MS WORD के डॉक्यूमेंट में FORMULA लगा सकते हैं और अपने invoice को यहाँ पे ऑटोमेटिक बना सकते हैं। अब जो नेक्स्ट पार्ट में हम सीखेंगे कि आप इस invoice को कैसे प्रिंट कर सकते हैं। अगर आपने ए फोर शीट पे प्रिंट करना है तो वो कैसे करेंगे, अगर आप इसी invoice को एक पेज पे दो बार प्रिंट करना चाहते हैं तो वो भी आप कैसे करेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट पार्ट में। Until then good bye, take care.